जी गुड इवनिंग बच्चों। आज यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं formation of benzoquinone from phenol. That means phenol से हम किस तरीके से बेंजोक्विनोन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। ठीक है, ये जो रिएक्शन है this is a oxidation reaction. यहाँ पर हम लोग जो PHENOL है उस PHENOL का हम लोग यहाँ पर ऑक्सीडेशन करते हैं। तो ये जो आपकी रिएक्शन जो है there is a oxidation reaction, और इस रिएक्शन में हम लोग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो यूज़ करने वाले हैं वो है या तो क्रोमिक एसिड या फिर जिसे हम क्या ले सकते हैं यहाँ पर sodium dichromate. I can write here N A two C R two O seven. और साथ ही साथ हमें यहाँ पर जो रिएक्शन जो करनी है वो एसिडिक मीडियम में करनी है। That means, uh, हमने यहाँ पर क्या लिया है, H two S O four लिया है। सिंपल सी रिएक्शन है। इस रिएक्शन में हम लोग क्या करते हैं, PHENOL लेते हैं, we are taken here phenol, और ये जो PHENOL है इस PHENOL का हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, ऑक्सीडेशन करने वाले हैं। And this oxidation take place in the presence of N A two C R two O seven, that is called the sodium dichromate. और साथ ही साथ हमें यहाँ पर एसिडिक मीडियम भी यूज करना है। तो सिंपली हमें यहाँ पर क्या मिलने वाला है, यहाँ पर इस रिएक्शन में हमें जो मेन जो प्रोडक्ट मिलता है वो कुछ इस तरीके से, एक डबल बॉन्ड यहाँ पे आपका एज it is है, और यहाँ पे जो है एक डबल बॉन्ड यहाँ पे आपका फॉर्म होता है, और यहाँ इसके ऊपर जो है अपोजिट साइड में आपका जो है कीटोन ग्रुप यहाँ पे आपका इस तरीके से अटैच है। ठीक है, that means two ketone group are attach on this side, एक आपका जस्ट अपोजिट साइड यहाँ पे अटैच है। तो ये जो बनने वाला जो कंपाउंड है इसे हम बोलते हैं क्विनोन, और बेंजीन रिंग के ऊपर यहाँ पे अटैच है, इसलिए हम यहाँ पे इसे क्या बोलते हैं, they are called benzoquinone. तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर जो है PHENOL से बेंजोक्विनोन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। यहाँ पर जो समझने वाली बात है वो है इसका mechanism. Mechanism of this reaction is a very interesting. और यहाँ पर जो रिएक्शन मैकेनिज्म है वो है आपका फ्री रेडिकल रिएक्शन मैकेनिज्म। ठीक है, यहाँ पर जो रिएक्शन मैकेनिज्म है मैं यहाँ पे लिखता हूँ फ्री रेडिकल रिएक्शन मैकेनिज्म, जो इस रिएक्शन में जो है आपका फॉलो होगा वो किस तरीके से होगा वो हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको समझेंगे।
तो हमने यहाँ पर क्या लिया, सबसे पहले जो है PHENOL लिया और इस PHENOL को हम लोग यहाँ पर जो है इसका रिएक्शन मैकेनिज्म समझेंगे ये किस तरीके से यहाँ पर जो है this will be convert into this product. तो हमने यहाँ पर एक PHENOL ग्रुप लिया, ये हमारा जो है PHENOL ग्रुप है, ये O है और यहाँ पर मैंने अटैच कर दिया एक H इस तरीके से अटैच कर दिया। तो यहाँ पर ये जो हमारा PHENOL ग्रुप है, this call the PHENOL. और यहाँ पर जो है सबसे पहले जो है जब भी रेडिकल यहाँ पर जो है फॉर्मेशन होंगे, किस तरीके से जो है फ्री रेडिकल फॉर्मेशन होगा, तो आप लोग जानते हैं यहाँ पर कि ये जो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन ये है, दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ये है जो मैं आपके सामने यहाँ पर दिखा रहा हूँ। यहाँ पर हम लोग फ्री रेडिकल को हाफ एरो की हेल्प से हम लोग यहाँ पर शो करते हैं, आप लोग जानते हैं इस तरीके से या फिर इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर इस ये जो हाइड्रोजन है इसके ऊपर यहाँ पर इस तरीके से जंप होगा और जो ऑक्सीजन वाला जो शेड इलेक्ट्रॉन है वो आपका ऑक्सीजन पे इस तरीके से जंप होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले क्या बनेगा, एक जो है फिनॉक्सी रेडिकल का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। फिनॉक्सी रेडिकल मैं आपके सामने यहाँ बना रहा हूँ, मैंने यहाँ से क्या बाहर कर दिया है, H फ्री रेडिकल जो है इस तरीके से बाहर कर दिया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो है क्या बनने वाला है आपका, इस तरीके से एक फिनॉक्सी रेडिकल जो है फॉर्मेशन होगा। You can look here, ये आपका ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन के ऊपर जो है आपका इस तरीके से एक फ्री रेडिकल हम लोग यहाँ पर दिखा सकते हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पे जो है आपका डबल बॉन्ड है, ये भी आपका डबल बॉन्ड है और यहाँ पर भी आपका डबल बॉन्ड है। इसे हम यहाँ पर क्या ले सकते हैं, phenoxy radical. I can just write here phenoxy radical, ठीक है। नाउ अब ये जो ऑक्सीजन के पास जो यहाँ पर फ्री रेडिकल है, ये यहाँ पर क्या करेगा, इसका डीलोकलाइजेशन होगा और यहाँ पर जो है इस रिंग के अंदर जो है ये डीलोकलाइज होने की कोशिश करेगा। देखिए यहाँ पर किस तरीके से, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये वाले जो पाइलेक्ट्रॉन है, ये वाले जो यहाँ पर पाइलेक्ट्रॉन है, ये पाइलेक्ट्रॉन भी जो है आपका there are to pi electron और एक यहाँ पर पाई बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहे हैं, दो पाइलेक्ट्रॉन मिलके। तो यहाँ पर एक जो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो आपका यहाँ पे आपका जंप करेगा इस तरीके से, जिसको हम किस तरीके से दिखा सकते हैं, आप देखिए यहाँ पर ध्यान से, इस वाले इलेक्ट्रॉन को मैं यहाँ पर इस ऑर्थो के ऊपर इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और इस वाले इलेक्ट्रॉन को मैं यहाँ पे जहाँ पे आपका ऑक्सीजन आपका जिस कार्बन से अटैच है उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर इस तरीके से जो है रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप देखेंगे जो नया जो स्ट्रक्चर बनेगा वो किस तरीके से फॉर्मेशन होगा। You can just write here, इस तरीके से हम लोग रिंग फॉर्मेशन करेंगे। इस रिंग के ऊपर जो है आपका यहाँ पर ऑक्सीजन होगा, इस ऑक्सीजन के ऊपर यहाँ पर जो है आपका एक फ्री रेडिकल है और एक फ्री रेडिकल जो है यहाँ पे बनेगा। तो ये दोनों फ्री रेडिकल, that means यहाँ पे आप देखेंगे ये आपके डबल बॉन्ड यहाँ पे एज it is है। एक फ्री रेडिकल जो बनेगा वो इस ऑर्थो पोजीशन पे इस तरीके से बनेगा और एक फ्री रेडिकल जो होगा वो इस ऑक्सीजन के ऊपर और एक इस कार्बन के एटम के ऊपर होगा। और ये दोनों, ये आपका जो यहाँ पर अल्फा कार्बन, जिसको मैं हमेशा अल्फा कार्बन बोलता हूँ, ये अल्फा कार्बन यहाँ पर क्या करेगा, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के पास यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पर ये <clears throat> दोनों इलेक्ट्रॉन जो है मिलके यहाँ पर जो है क्या करेंगे, एक डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो कार्बन डबल बॉन्ड ओ, ये जो है एक तरह का कीटोन ग्रुप है और इस ऑर्थो पे भी आपका क्या है यहाँ पर एक तरह का जो फ्री रेडिकल यहाँ पर आपका इस तरीके से हम लोग बना सकते हैं। ये आपका जो है अल्फा कार्बन है, सॉरी ये आपका अल्फा कार्बन था और इसके पास वाली जो पोजीशन है ये आपकी जो है यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन है। इस ऑर्थो पोजीशन पे आपका क्या है फ्री रेडिकल हम लोग इस तरीके से यहाँ पर दिखा सकते हैं। नाउ इसके बाद यहाँ पर जस्ट इसके पास वाला जो आपका जो डबल बॉन्ड है, इसको भी अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो ये भी आपका जो है pi electron, there are two pi electron are here. तो यहाँ से जो है फिर से आपका क्या होगा, यहाँ से फिर से जो है पाई इलेक्ट्रॉन क्या होंगे आपके, देखिए एक इलेक्ट्रॉन जो होगा इस पोजीशन पे इस तरीके से डिलोकलाइज्ड होगा, ठीक है, जिसको मैं यहाँ पर इस तरीके से दिखा सकता हूँ ये, और एक ये वाला जो इलेक्ट्रॉन जो होगा ये आपका इस पेरा पोजीशन पे इस तरीके से डिलोकलाइज्ड होगा। तो अगला जो स्ट्रक्चर यहाँ पे बनेगा वो आप देखिए यहाँ पर किस तरीके से फॉर्मेशन होगा, इस तरीके से हम लोग दिखा सकते हैं। This is a benzene ring और इस बेंजीन रिंग के ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ऊपर जो है आपका डबल बॉन्ड ओ आपका एज it is है। यहाँ मेटा वाला जो एक इलेक्ट्रॉन है और ऑर्थो वाला जो एक इलेक्ट्रॉन, ये दोनों मिलके यहाँ पर क्या बनाएँगे आपके इस तरीके से जो है एक पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे और यहाँ वाला जो पाई बॉन्ड जो है आपका एज it is है, इसे हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। और एक जो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो आपका यहाँ मेटा पे जो है इस तरीके से डीलोकलाइज्ड होगा, जिसको हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पर मेटा फ्री रेडिकल। नाउ अब यहाँ से जो है यहाँ तक हम, यहाँ तक जो है आपका क्या हो रहा है यहाँ पे जो फ्री रेडिकल जो है वो इस तरीके से यहाँ पर जो है क्या होगा डीलोकलाइज्ड होगा। यहाँ पर आने के बाद अगर हम देखें तो पेरा पे जो है जो फ्री रेडिकल है, यहाँ जो हम पेरा पोजीशन जो हम दिखा रहे हैं यहाँ पे जो है आपका हाइड्रोजन एटम भी यहाँ पे आपका अटैच है, जिसे मैं यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से दिखा सकता हूँ, ये आपका हाइड्रोजन एटम यहाँ पे अटैच है। देन इस तरीके से हम लोग यहाँ पर जो है क्या दिखा सकते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखा सकते हैं, फिनॉक्सी रेडिकल जिसे हम यहाँ पर बोल सकते हैं। नाउ यहाँ से जो है आपका ऑक्सीडेशन होगा, देखिए ये वाला जो यहाँ पर, अ, फिनॉक्सी रेडिकल है, फ्री रेडिकल है, इसको मैं आपके सामने फिर से यहाँ पर दिखा रहा हूँ। इस पर ऑक्सीडेशन किस तरीके से होगा, you can look here.
आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आपका डबल बॉन्ड ओ और ये आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड है, एक डबल बॉन्ड हम यहाँ बना सकते हैं और यहाँ वाला जो एच है, ये वाला जो एच है और इस कार्बन पे आपका जो एक फ्री रेडिकल है। तो जब भी यहाँ पे आपका ऑक्सीडेशन होगा, ऑक्सीडेशन हम लोग यहाँ पर ऊपर की रिएक्शन में जो हमने किया है, मैं सिंपल यहाँ पे आपके सामने ओ दिखा रहा हूँ इस तरीके से। तो <clears throat> यहाँ से आपका जो है हाइड्रोजन जो होगा वो बाहर होगा और ये ऑक्सीजन जो होगा ये यहाँ पे अटैच होगा। तो ऑक्सीजन के यहाँ पे आउटर मोस्ट शेल में जो है वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, there are six electron यहाँ पर इसके पास है। तो यहाँ पर जो है ये ऑक्सीजन जो होगा इस फ्री रेडिकल के साथ जो है एक और फ्री रेडिकल यहाँ पे होगा। देखिए मैं यहाँ पर आपके सामने किस तरह दिखा रहा हूँ, ये जो एच है, ये एच जो है आपका यहाँ से इस तरीके से बाहर होगा, ठीक है, अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ से ले लेगा इस तरीके से। यहाँ पर जो है इसके पास बेचारे के पास दो इलेक्ट्रॉन है, तो ये इलेक्ट्रॉन अपना इलेक्ट्रॉन ले लेगा, कार्बन जो है अपना यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ले लेगा, तो कार्बन के ऊपर यहाँ पर जो है कितने यहाँ पे फ्री रेडिकल बन जाएँगे, there are two free radical इस तरीके से बनेंगे। और ये ऑक्सीजन जो है इसके आउटर मोस्ट शेल में ऑलरेडी कितने इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर सिक्स है, तो ये इनके साथ जो है शेयर करके यहाँ पर क्या बनाएगा आपका, देखिए यहाँ पर ये ऑक्सीजन जो होगा डबल बॉन्ड पे यहाँ पे इस पेरा पे आपका अटैच होगा, आप देख सकते हैं इस तरीके से। ये एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन में हमने यहाँ पर अटैच कर दिया, एक पाई बॉन्ड यहाँ पर है, एक पाई बॉन्ड यहाँ पर है और एक पेरा पोजीशन पे हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, ये दो तो यहाँ पे आपके ये फ्री रेडिकल है जो मैं आपके सामने यहाँ दिखा रहा हूँ, जो यहाँ से हाइड्रोजन अगर बाहर होगा तो बाकी यहाँ पर जो है दो फ्री रेडिकल बचेंगे और ये दो फ्री रेडिकल जो होंगे इस ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में जो है टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो दो इलेक्ट्रॉन के साथ यहाँ पर जो है शेयर करके क्या बनाएँगे, यहाँ पर इस तरीके से जो है डबल बॉन्ड फॉर्मेशन करेंगे। इस वाले स्ट्रक्चर को हम लोग यहाँ पर क्या बोलते हैं, they are called benzoquinone. इसे हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, बेंजोक्विनोन लिख सकते हैं। I can just write here benzoquinone, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बेंजोक्विनोन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। Okay, thank you so much.